दोस्तों अब अगर आप कोई ऐसे सॉफ्वेयर के बारे में जूँद रहे हो या सर्च कर रहे हो कि आप अपने लैपटाप की स्क्रीन रिकाड कर पाओ या फिर आप अपने फोन के लिए कोई ऐसा सॉफ्वेयर अप्लिकेशन आप धूंड रहे हो जिसके विश्च वाशे आ अब लैप्टॉप में अगर करना चाहते हो जिसके तुरू आप इजली अपने लैप्टॉप को कोई टुटूरल वीडियो बना रहे हो तो उसके लिए इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ सबसे बेस्ट स्कीन रिकॉर्डिंग जो सौफ़वेर हो कौन सा है जिसके व मेरा नाम है नवीर वीडियो में आपको बताने वाला हूँ दो ऐसे स्क्रीन रिकॉर्डिंग सौफ़वेर के बारे में जो की जिसके वाज से एक तो आपके लैप्टॉप के लिए होगा दूसरा आपके स्मार्टफोन के लिए होगा तो अभी मैं लैप्टॉप के लिए ब लिए तो यह यह जादा खा लोड भी नहीं है तो जैसकि आप देख सकते हैं आइस्क्रीं में थंडा भी रहता है तो यहां पर देख सकते हैं और यहां प eu已से उपस्टいき पर है और पूल मिलताल पर पी छGGन पर छाया हिएे झाकराई जैसी यहां पर पाया सकते हैं आपको करसकते हैं आपके रिखॉर्ड करसकें अब डिख सकती हूँ इस तरीपंगे baik आपको दीख सकते हूँ आपको सब्सक्राइब करनी और और वहोगा की waterproof तो उसमें बहुत सारे complicated रहेंगे और अपने हिसाब से आपको अच्छे तरीके से मिलेगा नहीं उसमें आप सुन क्योंकि बहुत सारे जो ऐसे application है वो सारे जो application अच्छे तरीके से काम नहीं करते हैं और अगर आप video editing software यूज़ करते हैं तो उसमें भी screen recording का इंटर्नली option आता है लेकिन जब आप उसे use करोगे तो उसमें एक चीज़ का घाटा होगा कि जब आप उसको record करोगे तो आप उसी के editor में ही edit कर पाऊगे लेकिन इससे जब आप record करोगे तो आप easily किसी और भी editing software का यूज करके इसके videos को edit कर सकते हो तो इसमें इस इसका फायदा है लेकिन दोस्तों यह जो screen recording software यह free में आपको बिल्कुल पांच मिनट तक का option मिलता है अगर आप इसका pro version खरीदेते हो तो ही आपको मिलेगा कि आप full time मतब कोई भी बिन time limitation के आप screen record कर सकते हो लेकिन मैं आपको description में लिंक मिल जाएगा वहाँ पर जाके आप इसका pro version free में download कर सकते हो उसके लिए आपको ज्यादा मैंनत नहीं के निवड़ी जैसे आपको link पे click करना है जो यह जो screen recorder है इसका pro version आप easily download कर पाऊगे और उसके बाद अपने computer में install कर रहा हो और यह सबसे lightweight एक तरीके से screen recording software है जो आप live stream को भी easily record कर सकते हो अब दिशकते हैं पर बहुत सारे settings आपको मिल जाते है इस resolution में आप full SD तक record कर सकते हो easily इस application के तूर इसमें कोई आपको time limitation नहीं है और यह जो frame rate आप देख सकते हो अपने हिसाप से adjust कर सकते हो कि कितने frame rate का आपको record करना है कोई भी screen ठीक है जो भी करता है कि अब जितना ज्यादा bit rate रखोगे वीडियो की call to me आपको अच्छी मिलेगी ठीक है तो यहां पर आपको orientation का भी option मिलता है जैसे कि landscape में अगर record करना है तो उसका भी आपको यहां पर option मिलता है और सबसे बेस्टीस यहां पर यहां से internal audio कभी इसमें record कर सकते हो अपन आप gameplay वीडियो खेल रहे हो तो इसका आप easily इसके through internal audio के साथ उस gameplay को record कर सकते हो या फिर कोई live stream देख रहे हो YouTube पे तो अगर आपको record करना है उसकी वीडियो उसको या फिर कुछ भी तो आप easily इस application के through install कर मत्तब इसको और उसको record कर सकते हो और इसमें कोई ऐसा आपको time limitation नह हो गया ऐसा कुछ नहीं है बिल्कुल free है और unlimited time तक आप जितना चाहो उतना record कर सकते हो इसमें कोई भी time का limitation नहीं है इसके लिए आपको अपने phone को route भी नहीं करना है बस यह अगर आप इसे purchase करोगे तो आप आपको ads नहीं दिखेंगे बस यह इसका वो है otherwise यह जो बिल्कु यूटूब पर live stream करना चाहोगे तो इस application को तुरूब यूटूब पर live stream भी कर सकते हो और उसमें watermark भी नहीं आता है ठीक है सबसे अच्छा advantage इस application का यह है और इसकी quality वीडियो quality जब record होती है तो काफी अच्छी आते है क्योंकि मेरी जितने भी आप वीडियो देखोगे इ सबसे बेस्ट लगबग मैं दो-तीन साल से इस application को यूज कर रहा हूं और मेरे लिए भाई सबसे बेस्ट अप्लिकेशन है और मैं बाकी और जो की डियू screen recorder है वह भी सब देखा उसमें भी वाजिक तो आपको इसमें watermark का भी option मिलता है मतलब जब भी आप स्ट्रीम करोगे तो नीचे दिखाएगा कि भाई यह दियू screen recorder के तुरू से stream किया जा रहा है मतलब उसका watermark नहीं हटता है बट लेकिन आप इस application करोगे तो watermark का तो कोई जंजटी नहीं है बिल्कुल free है कोई watermark आपको देखने को नहीं मिलेगा अब इसे इसके तुरू अब facebook पे live stream कर सकते हो यूटूब पे live stream कर सकते हो अब अपने phone का screen record कर सकते हो या फिर कोई live stream में आगर आप देख रहे हो तो उसका कुछ portion अगर आपको record करना है तो आप इससे open करके उस portion को record कर सकते हो तो इतने सारे feature आपको बिल्कुल free में मिल रहे हैं आप सीधे इस application को play store से ही download कर सकते हो देख नहीं कि आपको Google में जाना है इसका IP के download कर या फिर mode version ऐसा कुछ नहीं बिल्कुल free है आप अपने play store से easily download करते होगे और उसके लब को ज्यादा मेहनत में नहीं करने है just simple play store में जाना है इसे install करना और इसे use करना है that's it यही जो दोस्तों दो application मैं ने बताया आपको एक अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगाते है इस वीडियो को लाइक करना, share करना इस वीडियो को अपने दोस्तों को साथ और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्काइब ने किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्काइब करके रखना क्यूंकि मैं आपके लिए कुछ ऐस से इंट्रस्टिंग वीडियो लेके आते रहता हूं